Hello guys, welcome back to my channel. आज हम चैप्टर नंबर 14 स्टार्ट करने वाले हैं, setoff and carry forward of losses income tax का। ये जो है एक बच्चे ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था तो मैं उसी को समझाने वाली हूँ इस चैप्टर को। ये चैप्टर जो है थ्योरेटिकल भी और प्रैक्टिकल भी दोनों तरीके से आसान है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और अगर अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें कि आने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर दें। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं setoff and carry forward of losses. अब setoff का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए पिछले साल मेरा कोई लॉस हो गया था, ठीक है, किसी भी हेड से लॉस हो गया। अब उस हेड का जो लॉस है मैं आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकती हूँ। कैरी फॉरवर्ड का मतलब जैसे हम अकाउंट्स में करते हैं ना कि जो बैलेंस बच जाता है उसको आगे नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं, इसी तरह से जो वो लॉस है उसको कैरी फॉरवर्ड करके और अगर इस साल मुझे प्रॉफिट हो गया है तो उस प्रॉफिट में से माइनस कर सकती हूँ, ठीक है। तो इसको बोलते हैं setoff, कि हम पिछले साल के जो लॉसेस होते हैं वो इस ईयर जो हमारा करंट ईयर चल रहा होता है उसमें से डिडक्ट कर लेते हैं। इसको बोलते हैं setoff and carry forward of losses. अब जैसे कि मान लीजिए कि जो मेरा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है, ठीक है, मैं बोलती हूँ जो मेरी इनकम आई है हाउस प्रॉपर्टी से, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, ठीक है, वो इनकम है मेरी सेवेंटी थाउजेंड और ये जो इनकम है ये करंट ईयर की है और पिछले साल में से ट्वेंटी थाउजेंड का जो लॉस है वो आ रखा था, ठीक है। और ये लॉस किस में से था, ये भी इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में से था, एच पी, ठीक है। अभी पिछले साल का लॉस था यानी कि ये प्रीवियस ईयर का लॉस हो गया। प्रीवियस ईयर का जो लॉस है करंट ईयर की जो हमारी इनकम हुई है, यानी ये जो मेरी इनकम है या आप कह लो ये मेरा जो प्रॉफिट है, इसमें से हम क्या कर देते हैं, डिडक्ट कर लेते हैं, ठीक है, प्रॉफिट या आप कह लो इनकम। अब इसमें से डिडक्ट कर देंगे ट्वेंटी थाउजेंड, तो इसका मतलब ये जो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है इसको हमने क्या कर दिया, setoff कर दिया from the current year of income, current year की इनकम में से setoff कर लिया। फिर हमारे पास जो है आ जाएगा फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। अब इन जो लॉसेस हमारे जो लॉसेस होते हैं इनको setoff करने के लिए हमारे पास क्या-क्या प्रोविजंस हैं वो हम देखते हैं। setoff लॉसेस का मतलब होता है कि हमारे जो लॉस हैं सेम ईयर के, उसको जो है सेम ईयर के अंदर जो इनकम आई है उससे setoff कर दे। कई बार क्या होता है एक ही इनकम के अंदर हमारी लॉस भी आ रही है और एक ही इनकम के अंदर हमारा प्रॉफिट भी आ रहा है, तो हम उसको भी कर सकते हैं। अब देखो setoff under the same head, पहला जो हमारा पॉइंट है या आप कह सकते हैं पहला जो प्रोविजन है वो है कि आप जो है सेम ही हेड से जो है setoff करें। जैसे अगर हमारी जो लॉस है वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी से है तो हाउस प्रॉपर्टी से ही करेंगे, या हमारा जो स्पेकुलेटिव बिजनेस के जो प्रॉफिट्स होते हैं या जो स्पेकुलेटिव बिजनेस के जो लॉसेस होते हैं उन्हीं को उन्हीं से setoff करा जाता है। जैसे कुछ हमारे लॉसेस होते हैं, अगर हमारा कोई बिजनेस स्पेकुलेशन का बिजनेस है तो उसका जो लॉस है वो स्पेकुलेशन बिजनेस से ही होगा, आप किसी अदर हेड के बिजनेस से उसको setoff नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से जैसे कि अगर हमारा जो है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है तो आप उसको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से ही setoff करेंगे, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन से setoff नहीं करेंगे, जो लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस होता है उसको। और इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे प्रोविजंस हैं, तो देखिए क्या क्या है। If the net result for any assessment in respect of any source falling under the head of any uh, head of income is a loss, the assessee shall be entitled to have the amount of such loss set off against the income from any other source under the same head. यानी सेम हेड के अंदर अगर कोई भी इनकम है अदर सोर्स की है, अगर अदर सोर्स का हेड है उसका लॉस हुआ था तो उसी के हेड से ही क्या है setoff कर देंगे। ऐसे ही अगर हमारा जो है पीजीबीपी का हेड है और उसमें कोई लॉस हुआ था तो उसी को उसकी इनकम से setoff कर देंगे। अब यहाँ पे देखो, the following are the exemptions to the above general rule. पहला बोला loss from speculation business can not be set off against the income from other business. Other business की इनकम में नहीं होगा, वो सिर्फ और सिर्फ स्पेकुलेशन की जो इनकम होगी उसी में से होगा, ठीक है। वो जो लॉस है आप अदर बिजनेस की इनकम से setoff नहीं करेंगे क्योंकि वो बिजनेस का है तो और किसी बिजनेस से नहीं होगा स्पेकुलेशन वाला। स्पेकुलेशन बिजनेस से ही अगर हमें कोई प्रॉफिट हो रहा है या कोई इनकम जनरेट हो रही है तो उसी में से वो जो लॉस है वो आप setoff कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है loss of specified business. Specified business का जो लॉस है, स्पेसिफाइड जो आपको स्पेसिफाई किए गए हैं सेक्शन 35 एडी के अंदर पीजीबीपी के हेड में, तो उनको भी जो है आप अदर बिजनेस से जो है कोई भी अदर बिजनेस से नहीं कर सकते हो setoff, सिर्फ और सिर्फ वो setoff होंगे स्पेसिफाइड बिजनेस की इनकम में से ही। जो भी इनकम जनरेट होगी स्पेसिफाइड बिजनेस में से उसी में से वो लॉस setoff किया जा सकता है। उसके बाद है लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस। अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस है तो वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन से नहीं होगा, वो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से ही setoff होगा। उसके बाद loss from the activity of owning and maintaining race horses shall be set off against income from owning and maintaining race horses only. जैसे कि अगर आपका रेस हॉर्सेस होती हैं, अगर उनका, ये बात ध्यान रखना, अगर उनका जो खर्चा है उनको पालने का, उनका मेंटेनेंस का जो भी खर्चा है उसमें अगर आपको कोई लॉस हो जाता है तो वो भी किसी अदर इनकम से setoff नहीं होगा, उसी से ही setoff होगा। और वो कभी भी आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज हो गई या कोई भी अदर हेड की इनकम है उसमें से setoff आप नहीं कर सकते अगर उन हॉर्सेस को आप पाल भी रहे हैं और मेंटेन भी कर रहे हैं, इस तरीके का कोई लॉस है तो, ठीक है।
उसके बाद अगर आपको लॉटरी से या क्रॉसवर्ड पजल से, गैम्बलिंग से, कार्ड गेम से या फिर आपकी बैटिंग वगैरह से किसी भी तरह की इनकम जनरेट होती है या आपको इसमें से किसी भी तरह का लॉस हो जाता है तो वो लॉस आप setoff नहीं कर सकते किसी भी हेड में से, ना ही आप इनके हेड में से कर सकते हो। ठीक है, लॉटरी वगैरह का अगर हम कहें कि अलग हेड बनता हो तो अलग हेड बनता ही नहीं है, उसमें से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। जो लॉस इन इनकम से हुआ है वो लॉस ही रह जाएगा, वो कभी भी setoff नहीं होगा। Loss from an exempted source of income, अगर एग्जम्प्टेड सोर्स ऑफ इनकम से लॉस हो रहा है, जैसे हमारे पास बहुत सारी ऐसी इनकम्स थी जो कि एग्जम्प्ट थी, किन्हीं किन्हीं के लिए एग्जम्प्ट थी, कुछ एरियाज के लिए एग्जम्प्ट थी, तो अगर वहाँ पे कोई लॉस हो जाता है, उन एग्जम्प्टेड इनकम में से कोई लॉस हो जाता है, तो वो भी कभी भी setoff नहीं होगा किसी भी हेड में से। एग्जम्प्टेड दिखाते हैं ना जैसे इनकम, तो एग्जम्प्टेड इनकम में से भी वो setoff नहीं किया जाएगा, वो किसी भी हेड में से नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि वो इनकम ही टैक्सेबल नहीं है, तो उसका लॉस भी जो है वो setoff नहीं होगा। उसके बाद सेकेंड पॉइंट है set off against income under other heads. अगर जैसे आपने मान लिया जैसे जो इनकम्स हैं अदर हेड की इनकम्स बची हुई हैं, तो उनमें से भी कुछ जो इनकम्स हैं हम setoff कर सकते हैं। जैसे if after setting off under the same head of income there still remains loss, the remaining loss shall be set off against his income under any other head. अब ध्यान से सुनना, मैं कहती हूँ कि मेरा जो income from other source, income from other source का जो लॉस है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ था, ठीक है। और इसी तरह से इनकम फ्रॉम मुझे, अ, जो है एचपी दे रखा है, ठीक है, इनकम फ्रॉम एचपी दे रखा है मुझे सेवेंटी थाउजेंड, और मुझे इनकम जो है, इनकम नहीं ये लॉस है, लॉस लिखते हैं, ठीक है, और मुझे जो इनकम है वो दे रखी है फ्रॉम अदर सोर्स, कितने की, फिफ्टी थाउजेंड की। अब देखो अगर मैं बात कहूँ income from HP house property seventy thousand है, ठीक है, उसके बाद मुझे गिवन है income from other source, other source से इनकम मुझे कितने की हुई है, फिफ्टी थाउजेंड की, और जो हमारा लॉस है उसको मुझे सेटअप करना है loss from other source फिफ्टी थाउज़ेंड का, ठीक है। ये ऐसा करते हैं हम इसको जो है सेवेंटी थाउजेंड का ले लेते हैं, हमारा जो लॉस है उसको ले लेते हैं सेवेंटी थाउजेंड, तो सत्तर हज़ार का लॉस है। अब पचास हज़ार तो setoff हो गए फुल, बाकी के जो बचे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, अब वो कहाँ से setoff करें? अगर हमारे पास अदर कोई दूसरी सोर्स की इनकम है तो हम उसमें से setoff कर सकते हैं ट्वेंटी थाउजेंड। समझ आया? जैसे हमने सेम हेड के अंदर अब setoff कर दी, लेकिन उसके बावजूद उसका जो लॉस है, जैसे मैंने लॉस बोल दिया था कि हम सेवेंटी थाउजेंड ले लेते हैं, तो सेवेंटी थाउजेंड अगर लॉस लिए तो फिफ्टी थाउजेंड तो गया, लेकिन फिर भी बाकी का कितना लॉस बच रहा है हमारे पास, ट्वेंटी थाउजेंड का। तो ये जो अदर हेड्स की अगर हमें इनकम दे रखी होंगी तो हम उनमें से setoff आराम से कर सकते हैं, ठीक है। अब इनके लिए क्या प्रोविजंस हैं, इनके लिए क्या रूल्स हैं, वो चेक करते हैं। बस यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर आप हाउस प्रॉपर्टी से कोई भी लॉस setoff कर रहे हैं तो वो जो लॉस है अदर हेड की, किसी भी हेड की इनकम का, वो सिर्फ आप टू लाख तक ही कर सकते हैं, उसके बाद नहीं कर सकते। जैसे मान लो अगर टू लाख तक का कोई लॉस है तो उतना ही setoff होगा, लेकिन अगर थ्री लाख का लॉस है वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में से setoff नहीं होगा, ओनली टू लाख तक ही setoff होगा, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बोल रखा है कि जो अनएब्जॉर्ब लॉसेस होते हैं उनको कैरिड फॉरवर्ड किया जाता है एट ईयर्स तक के लिए। जितने भी लॉसेस आप कैरिड फॉरवर्ड करते हैं वो एट इयर्स के लिए होते हैं, सिर्फ दो या तीन ऐसे लॉसेस हमारे पास होते हैं जो कि फोर इयर्स तक के लिए ही होते हैं कैरी फॉरवर्ड, उसके बाद आप उसको कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते, चाहे वो आपका लॉस बच भी रहा है तो भी आप उसको setoff नहीं कर सकते हैं। अब देखिए कौन कौन से लॉस हैं जो कभी setoff हो ही नहीं सकते अंडर अदर हेड्स। ये बात ध्यान रखना कि उन्होंने बोला है अंडर अदर हेड्स, दूसरे हेड्स के अंदर। Speculation losses, loss from specified business, ये जो अभी हमने पढ़ा था, अगर कोई भी activity owning the maintenance race horse से होता है तो वही वाला लॉस है। लॉस अगर कैपिटल गेन में से हो रहा है तो उसमें ध्यान रखना है कि अगर आपका जो लॉस लॉन्ग टर्म वाला है तो वो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म में से ही होगा, शॉर्ट टर्म में से नहीं होगा। लेकिन यहीं पर ही अगर हम बात करें शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस है तो वो जो है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन से भी हो सकता है और जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उससे भी हो सकता है setoff. उसके बाद है कि loss under the head PGBP, PGBP के हेड में जो, जो लॉस होगा वो कभी भी, ये बात ध्यान रखने वाली है कि अगर आपको कभी भी पीजीबीपी के हेड से लॉस होता है तो आप किसी भी हेड से उस लॉस को सेटअप कर सकते हैं except income from salary. Income from salary के हेड में से उसको कभी भी setoff नहीं किया जा सकता। आप बाकी हाउस प्रॉपर्टी के हेड में setoff कर दो, अदर सोर्सेज के जो हेड है उसमें setoff कर दो, बट सैलरी के हेड में कभी भी setoff नहीं होगा, ठीक है। अगर कोई भी लॉस जो है विनिंग फ्रॉम रेसेस, लॉटरीज या बैटिंग वगैरह से हो जाता है तो वो भी जो है कभी भी setoff नहीं होता, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है लॉस फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन। अगर आपको बिजनेस या प्रोफेशन में से कोई लॉस होता है तो वो जो लॉस है बिजनेस का, अगर वो स्पेकुलेशन बिजनेस से है तो स्पेकुलेशन बिजनेस से ही setoff होगा, उनकी इनकम में से ही setoff होगा। और अगर जो आपका कोई अदर लॉस है तो वो जो इनकम फ्रॉम सैलरीज है उनको छोड़ के बाकी कहीं से भी setoff कर सकते हो। और देखिए अगर आपका कोई भी अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है वो आपका लॉस फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन नहीं ट्रीट किया जाएगा, वो जो है अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन उसके जो प्रोविजन है वो थोड़े अलग होते हैं, तो अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन आप इनकम फ्रॉम सैलरीज के हेड में से setoff कर सकते हैं, ठीक है, अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन वाला। उसके बाद है स्पेकुलेशन लॉस, ये मैंने आपको बता दिया कि कोई भी अगर स्पेकुलेशन बिजनेस से लॉस होता है तो वो स्पेकुलेशन बिजनेस के प्रॉफिट से ही setoff होगा। और साथ ही साथ जो लॉसेस होंगे हाउस प्रॉपर्टी के या जो लॉसेस होंगे नॉन स्पेकुलेशन बिजनेस या प्रोफेशन के या फिर जो आपके अदर सोर्सेज के होंगे वो कहीं से भी आप setoff कर सकते हैं, ठीक है। और ये वाले जो होंगे, देखो एक बात ध्यान से सुनने वाली है, मैंने अभी बोला था कि जो लॉस है स्पेकुलेशन, स्पेकुलेशन बिजनेस का, उसको आप कभी भी setoff नहीं कर सकते हो किसी भी अदर हेड से। जो भी अदर हेड्स हैं उनमें से setoff नहीं कर सकते हो, not setoff, कभी भी setoff नहीं करोगे। लेकिन अगर कोई अदर हेड है, अदर हेड के कोई लॉस है और वो setoff हो गए हैं और बाकी बचा हुआ कुछ अमाउंट है, तो वो आप जो है आराम से setoff कर सकते हो स्पेकुलेशन बिजनेस के प्रॉफिट में से। समझ आई? लॉस जो स्पेकुलेशन बिजनेस का होगा वो तो आप कभी भी setoff नहीं कर सकते अदर हेड में से, लेकिन अदर हेड के जो लॉसेज हैं वो स्पेकुलेशन बिजनेस में से setoff हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारा loss of specified business. Specified business के जो लॉसेज होते हैं वो सिर्फ स्पेसिफाइड बिजनेस की इनकम में से ही setoff होंगे। इसी तरह से owning and maintaining race horses, इसमें भी यही बात है कि वो आप किसी अदर हेड की इनकम में से नहीं करोगे, इसी में जो इनकम होगी तभी आपका जो लॉस है वो setoff होगा। और कैपिटल लॉसेस के अंदर शॉर्ट टर्म जो वाला जो लॉस होगा वो आपका लॉन्ग टर्म वाले से भी हो जाएगा कैपिटल गेन से, और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन से भी setoff हो जाएगा, लेकिन जो लॉन्ग टर्म वाला है वो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से ही setoff होगा। उसके बाद सेवन्थ है कि लॉटरी और क्रॉसवर्ड पजल्स वगैरह जो होती हैं इनका कभी भी आप setoff नहीं कर सकते, इनकम किसी भी हेड से या इसके खुद के हेड से भी आप नहीं कर सकते हो। उसके बाद है कि अगर आपको किसी भी तरह का लॉस होता है एओपी और बीओआई से, तो उस केस में क्या है वो जो लॉस है वो आपका अपोर्शनड हो जाता है मेंबर्स के अंदर, बट यहाँ पे आप उसको setoff नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एट अ ग्लांस में एक छोटा सा टेबल दे रखा है कि आप कहाँ कहाँ तक क्या क्या कर सकते हो, तो वो चीज़ मैंने आपको सारी ऊपर बता दी है, ये एक तरीके से आपको शॉर्ट फॉर्म में गिवन है, ठीक है। उसके बाद है carried forward and set off of losses में Loss under the head of income from house property, इसमें भी वही बात होगी, बस यहाँ पे ये दो चार चीज़ें देखने की है, मैं वो आप लोगों को बता देती हूँ। अगर आप सिक्सटीन मार्क्स के क्वेश्चन के हिसाब से भी प्रिपेयर करें थ्योरी को, तो आपको थ्योरी इस तरह से प्रिपेयर करनी है कि दो चार बातें इसमें सिमिलर ही हैं। आप कोई भी पॉइंट देखेंगे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का भी फिर से पॉइंट देखोगे तो वहाँ पर दो चार बातें वही आपको फिर से सेम मिलेंगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हम ये बात करेंगे कि जो अनऑब्जर्व्ड लॉसेस होते हैं इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के, आप उनको कितने सालों तक कैरिड फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो वो आप मैक्सिमम एट इयर्स तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, जो आपके eight years next assessment years होते हैं उसके अंदर, और इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी से ही वो जो है setoff होंगे, ठीक है। Carried forward and set off non speculation business losses, अगर नॉन स्पेकुलेशन बिजनेस है, स्पेकुलेशन बिजनेस नहीं है, नॉर्मल बिजनेस है या आपका जो प्रोफेशन है, तो उस केस में क्या करेंगे, उनका जो असेसमेंट ईयर होता है तो वो भी जो है मैक्सिमम एट असेसमेंट ईयर तक ही जो है अपना जो लॉसेस हैं उनको setoff कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बोल रखा है कि अगर बिजनेस या प्रोफेशन जो है अगर डिसकॉन्टिन्यूस लॉस जो है उसका कैरिड फॉरवर्ड होता है। डिसकॉन्टिन्यूस लॉस का मतलब देखो क्या होता है कि अगर जो आपका लॉसेस है डिसकॉन्टिन्यूस बिजनेस से हो रहा है, जैसे कि मान लीजिए कि अगर कोई नेचुरल क्लामिटी आ गई, फ्लड, साइक्लोन या अर्थक्वेक या रियॉट या फायर या कोई एनिमी एक्शन हो गया, तो उस केस में जो बिजनेस है उसको डिसकंटिन्यू करना पड़ा, बट वो जो बिजनेस है उसको आपने तीन साल के अंदर अंदर दोबारा से शुरू किया है तो भी आप आठ साल तक जो है उसका लॉस जो है आप setoff कर सकते हैं। अगर आपको जो लॉस हुआ है उसमें क्या करोगे, वो आफ्टर सेसेशन हुआ है, जैसे कि इनहेरिटेंस के बाद आफ्टर सेसेशन हुआ है, तो वो जो लॉस है कैरिड फॉरवर्ड किया जाएगा and set off by his son. वो अपने सन जो उनका बेटा होगा वो setoff आराम से कर सकता है, बेशक उनके फादर की जो है डेथ भी हो गई है तो भी वो आराम से setoff कर सकता है, ठीक है। अगर स्पेकुलेशन बिजनेस का लॉस है तो वो कम से कम आपका जो है कैरिड फॉरवर्ड हो जाएगा फोर असेसमेंट ईयर तक में, ठीक है। उसके बाद अगर आपका कोई स्पेसिफाइड बिजनेस का है तो ये भी जो है फुली setoff हो जाएगा, और अगर ये फुली setoff नहीं हो जाता तो भी ये कैरी फॉरवर्ड किया जा सकता है। और इसका कैरी फॉरवर्ड करने का वही जो है यहाँ पे ईयर नहीं दे रखा है, इसका मतलब ये जो है एट ईयर्स तक आराम से कैरी फॉरवर्ड हो सकता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि अगर आप जो है कैपिटल लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड करते हैं, जैसे शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस है तो वो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा सेम हेड के अंदर, और उसके बाद भी अगर कोई अमाउंट बचता है तो वो जो है नेक्स्ट असेसमेंट ईयर में आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। अब ये बात ध्यान रखना कि आप जो भी नेक्स्ट ईयर में जो नेक्स्ट ईयर होगा आप उसको कैरी फॉरवर्ड करके लेकर आ रहे हैं तो वो आप सेम हेड के अंदर अंदर ही जो है उसको setoff करेंगे, दूसरे हेड से नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से एट इयर्स तक है इसका भी टाइम, एट इयर्स तक आप कैरिड फॉरवर्ड कर सकते हैं और जो दूसरा लॉन्ग टर्म वाला है उसमें भी एट असेसमेंट ईयर तक जो है आप कैरिड फॉरवर्ड कर सकते हैं। और अगर हम बात कहें ओइंग और मेंटेनिंग रेस हॉर्सेस की, तो इसमें आप फोर असेसमेंट ईयर तक जो है कैरिड फॉरवर्ड कर सकते हैं उस लॉस को और फिर उसको setoff आराम से कर सकते हैं। आज हम करेंगे यहीं तक का ही टॉपिक, नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।